Pandit Vishnu Narayan Bhatkhande. Pandit Vishnu Narayan Bhatkhande ji का जन्म 10 अगस्त 1860 को महाराष्ट्र के बालकेश्वर स्थान में कृष्ण जन्माष्टमी के दिन हुआ था। संगीत सीखने की प्रेरणा उन्हें अपने पिता से मिली थी। पंडित जी ने सितार, गायन व बांसुरी तीनों की शिक्षा प्राप्त की। गुरु राव बुआ बेल बाथकर, जयपुर के मोहम्मद अली खां, ग्वालियर के पंडित एकनाथ व रामपुर के कल्बे अली खां से गायन तथा सेठ वल्लभ दास जी से सितार की शिक्षा ली। सन 1883 में बीए व सन 1890 में एलएलबी की परीक्षाएं उत्तीर्ण कर कुछ समय तक वकालत भी की, पर पंडित जी की लगन आरंभ से ही संगीत की ओर थी और इस प्रकार सन 1904 में आपकी ऐतिहासिक संगीत यात्रा आरंभ हुई, जिसमें आपने देश के विभिन्न भागों में भ्रमण किया और संगीत संबंधी साहित्य की खोज की। आपने बड़े बड़े संगीत विद्वानों का संगीत सुना, भावों का विनिमय किया और जो कुछ भी ज्ञान धन देकर सेवा करके अथवा शिष्य बनकर प्राप्त हो सका निसंकोच प्राप्त किया। विभिन्न रागों के गीत एकत्रित किए और उनकी स्वरलिपि तैयार कर हिंदुस्तानी संगीत पद्धति क्रमिक पुस्तक मालिका के नाम से एक ग्रंथमाला प्रकाशित करवाई, जिसके 6 भाग हैं। इसके अलावा आपने संगीत के शास्त्रीय ज्ञान के लिए भातखंडे संगीत शास्त्र नामक ग्रंथमाला भी प्रकाशित करवाई। आपका उपनाम चतुरंग है। चतुरंग यानी चतुर पंडित। आधुनिक युग में संगीत के शास्त्रीय पक्ष की ओर जनता का ध्यान आकर्षित करने का प्रथम श्रेय भातखंडे जी को ही है। भातखंडे जी ने शुद्ध थाट बिलावल को मानकर थाट पद्धति स्वीकार करते हुए 10 थाटों में बहुत से रागों का वर्गीकरण किया। जिस समय भारत में टीवी, टेप रिकॉर्डर तथा रेडियो तक नहीं थे, तब भातखंडे जी ने संगीत के प्रचार हेतु संगीत सम्मेलनों की आवश्यकता समझी और सन 1916 में बड़ौदा नरेश की सहायता से प्रथम संगीत सम्मेलन आयोजित किया। उस सम्मेलन में संगीत विद्वानों ने अखिल भारतीय संगीत अकादमी स्थापित करने का प्रस्ताव भी पारित किया। सम्मेलन में पंडित जी के द्वारा संगीत संबंधी जो भी महत्वपूर्ण भाषण दिया गया उसे अंग्रेजी में a short historical survey of the music of upper India नामक पुस्तक के रूप में प्रकाशित किया।
तत्पश्चात आपके प्रयत्नों से कई स्थानों पर संगीत सम्मेलन हुए तथा संगीत विद्यालयों की स्थापना हुई, जिनमें लखनऊ का मैरिस म्यूजिक कॉलेज, जिसे वर्तमान में भातखंडे संगीत विद्यापीठ के नाम से जाना जाता है, ग्वालियर का माधव संगीत विद्यालय तथा बड़ौदा का म्यूजिक कॉलेज विशेष उल्लेखनीय है। आपके द्वारा रचित मुख्य रचनाओं की सूची कुछ इस प्रकार है। स्वरलिपि ग्रंथ क्रमिक पुस्तक मालिका 6 भाग, हिंदुस्तानी संगीत शास्त्र 4 भाग, संस्कृत भाषा में मलक्ष्यम संगीतम, अभिनव राग मंजरी, लक्ष्य संगीत। इस प्रकार आपने अपने अथक प्रयासों से संगीत की महान सेवा की और भारतीय संगीत को एक नए प्रकाश से आलोकित करके 19 सितंबर 1936 को परलोकवासी हो गए। वास्तव में विष्णु दिगंबर पलुस्कर और विष्णु नारायण भातखंडे एक दूसरे के पूरक थे। एक ने संगीत का भव्य रूप जनता के सम्मुख रखा तो दूसरे ने उसे देखने के लिए ज्ञान चक्षु प्रदान किए। संगीत के साथ ये दोनों विभूतियां भी अमर रहेंगी।